हरे कृष्णा मैं हूँ जोद्साचारे डॉक्टर विंतर पाथी आप देख रहें लक्व गुरुकारक्रम लक्व गुरुकारक्रम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपसे बात करेंगे अंतिम राशी मीन राशी के बारे में कि जो मीन राशी के जातक है उनकी लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है किस फ्रिड में आज आपको सफलता मिलेगी माली हालत कैसी रहेगी रुका हुआ धन मिलेगा या धन अचानक अकास्परिति के द्वारे मिलेगा इकर्डविक किस्थि क्या रहेगी विदेश शात्रा का क्या योग है माता पिता से कैसे संबंद रहेंगे मित्रों की सहयोग रहेगा या सहयोग रहेगा ये भी बताएंगे और आज आपको क्या सौधानी ब्रतनी क्या उपाय करना है इस सारी बातें बताने वाले हैं सरकारी नोकरी मिलेगी या प्रिवियट के या स्ट्राण से लाव मिलेगा आपको बताने मालेお願いします साथ हुम हमें भी बताइए है कि आपको स्वधानी का अब रतनी है या किया करना है और आपके लिए अब आईए हम बात करते हैं तिम राशी मीन के जो मीन राशी की जातक है उनके लिए आज का दिन चतुर्दिक रूप से काफी अच्छा है आपका आत्म बन बढ़ेगा आत्म विश्व आपसे प्रिद्धी होगी जो भी आप महात्व कांच रखेंगी जो इमेजिनेशन को विदेश श्यात्रा का भी यूगबन है पुस्तक लिख सकते हैं किताबे लिख सकते हैं कहानी लिख सकते हैं कॉलेज होगरत खोल सकते हैं उसके लिए आपका समय बहुत बढ़ी है जदि शिक्षा के फिल्ड में अगर व्यापार करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेग रोग और सत्रू परास्त होंगे माता का शुक मिलेगा दामपत्य जीवन में सुधार होगा पत्नी से लेकर के थोड़ा सा केसी ने किसी बात को लेकर के मनमुटाओ की स्थि हो सकती है अपने उपर दहरे रखने की जूरत है गुसा पर कंट्रोल करने की जूरत है आज अपन मिलेगा पूजी निवेस करते कोई मिभी लिए नियुक करते हैं अच्छा रहेगा जेदि आप खेती उति के इले जमीन खरिदना चाहते तो विबादित जमीन खरिदने से बचने की आप सकता है माता का सुख मिलेगा दाम-पत्य जीवन अच्छा रहेगा रोग और सब्सक्राइब दियुक्ति सब्सक्राइए आज आपको उपाय क्या करना है सिद्धिकुंज का शुक्तम सिद्धिकुंज का अर्गला डेवी सुक्तम इस पार्ट को करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा आपके लिए सुभंखये नौ और सुब्रंगये पीला हरे कृष्ण झाल